ममा ममा आज पहले मैं पराठा खाऊंगा नहीं मैं पहले पराठा खाऊंगा नहीं ममा आज मैं पहले पराठा खाऊंगा पहले मुझे पराठा मिलेगा चिरिया के बच्चे इस तरह आपस तराठी के लिए जगरा कर रहे थी इतने में चिरिया इसे कहती है बच्चों ऐसे लगते नहीं हैं, मैं बना रहे हैं उसके लिए पराथी और फिर वो चिरिया अपने फिनों बच्चों को एक एस पराथा दे देती है दो बच्चे तो बहुत खुदर सी पराथा कंदा हने का इंकिजार करते हैं लेकिन एक बच्चा जिसे हर काम के बहुत जल्दी होती है वो गरम-गरम भी पराथा खा लेता है और इसका लूं अंदर पे बुरी तरह जल जाता है ममा, ममा, मेरा मूँ जाल गया मुझे ने में बहुत जलन हो रही है ममा ममा मैं क्या करूँ? और खाओ गरम-गरम पराथे तुम्हें ही तो हर काम में जल्दी होती है सबर नाम की तो कीज़ ही नहीं है तुम्हें मैंने तुम्हें कितनी मार समझाया है कि खाना ठिल्दा करकी खाया करो हर काम में जल्दी मत किया करो लेकिन तुम सिंते ही कहा हो ममा मुझे बहुत दर्थ हो रहा है मेरा मूँ बहुत चल रहा है ममा मेरा कुछ करें लिए करना क्या है चलो बैट तुम्हें तोटे अंकर के पास ले जाती हूँ वो तुम्हें दवा देंगे फिर ही तुम्हारा दर्थीखोगा बच्चों तुम लोग घर पर ही रहना और घर का ध्यान रखना मैं बड़े की दवा लेकर आती हूँ ममा तोते अंकर से कहलेगा इसे बड़ा वाला की का लगाए फिर ही ये खाना थंदा करके खाया करेगा तुम चुप करके बैठो मुझे इतना दर्द हो रहा है और तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो तुम ये दर्द हो तो पता से ले फोर फिर चुडिया अपने बेटे को तोते के पास ले जाती है क्या हुआ बहन कैसे आना हुआ तोते भाया मैंने आलू वाले पराठी बनाए थे और मेरे बड़े बेटे ने गरम-गरम की पराठा खा लिया अब इसके मुझे बहुत दर्द हो रहा है इसे या तो कोई दबा दे या ठीका लगा दे अच्छा तो ये बात है अब तो तुम्हें बड़े वाला ठीका ही लगाना पड़ेगा नहीं अंकल प्लीज मुझे ठीका मत लगाईएगा आप मुझे कोई गोली दे दे या फिस शर्बत दे दे वगर मुझे ठीका मत लगाईएगा प्लीज मुझे ठीके से बहुत दर लगता है अब तुम्हें पता चलेगा मैंना कैंटी थी के खाना चंदा करके खाया करो ममा प्लीज इस बार मुझे ठीके से बचा ले अगली बार मैं कभी जरम जरम खाना नहीं खानगा हमेशा खाना चंदा करके ही खानगा प्लीज ममा मुझे ठीके से बचा ले इस बार पहले तुम्हें वादा करना पड़ेगा कि आईदा तुम किसी भी काम में जजबाजी नहीं करोगे और अपने ममा की बात माना दे मैं वादा करता हूँ आईदा खाना खेना करके ही खाऊंगा बस आप मुझे कोई शर्बत बगरा देते जिससे मेरा मुझे ठीक हो जाए बस मुझे ठीका ना लगाया सोते मैया इस बर तो गड़े ने पत्का वादा कर लिया है कि वो आईदा जजबाजी नहीं करेगा अब आप इसे ठीका मत लगाएं कोई शर्बत ही दे दे और फिर दोता इसके मुझे शर्बत वाली दवा के दो कत्रे डालता है जिससे उसका मुझ ठीक हो जाता है इस कहाने से हमें ये सबत मिलता है कि जल बाजी कभी नहीं करनी चाहिए क्या आप कभी कभी गरम करम पराटे खाने से मुझ जला है कामेंट में जरूर बताएं हमें इंतजार रहेगा तिर्या और कभूतर सुबा से उट रहे थे उन्हें खाने को कुछ नहीं मिल रहा था बहुत मेहनत के बाद उन्हें पहारों के दर्म्यान एक दाना मिल जाता है शुकर है हमें खाने को कुछ तो मिला वरना तो आज लग रहा था कि हाली पेठी गर वापिस जाना पड़ेगा हाँ शही कह रहे हो कबुतर बेया अभी वो दाना खाने ही वाले थे कि वहां कवा आलिकला वो कवा बहुत बुरा था वो हर परिले को तंग करता था वो आकर इंसे कहता है तुम लोग इंदर क्या कर रहे हो और ये दाना मत खाना क्योंकि ये दाना मेरा है ये पहले दिखा है इसलिए इसे हम खाएंगे मेरे साथ बहत मत करो मैं ये दाना रखकर पानी पिने गया था कि आकर इसे खाऊंगा और तुम दोनों इदरा पहुंचे बस इसी बात पे कव्वा इंसे लड़ने लगता है और बात हादर परी तक पहुँच जाती है वो कव्वे का वोग में जादा तर्कत रचा वो इन दोनों की बहुत मार उटाई करता है कव्वा इनको मार के बाग जाता है लेकिन इस लड़ाई में च्रिया का एक पर जहुँ हो जाता है कव्वूतर भईया मेरा पर तो बूरी तरह जहुँ हो गया है इससे तो बेटर था कि हम ये दाना उस कव्वे को ही दे देते किरिया आज अगर हम ये दाना उसको अराम से दे देते तो ये कवा हमें रोस तांग करने आ जाता इसको सबक सिखाना बहुत जरूरी था कपूतर भाया मेरा पर तो जन्मी हो किरा है और आप नहीं छोड़की हम ऐसा करते हैं हम रात होने का इंतजार करते हैं जैसे ही रात होगी हम अंधेरे में यहां से निकल जाएंगे वह बहुत दूर से आ जाती है चिरिया मैं हूना तुम्हारे साथ बस तुम रात होने का इंतजार कर लो अंधेरा होते ही हम यहां से निकल जाएंगे और फिर चिरिया की नजर पास पड़े हुए एक बड़े परिंदे की हड़िया उपर पड़ती है कबूतर बाया ये तो किसी बड़े परिंदे की हड़िया लग रही है इसे भी इन चीदों नहीं मारा होगा और फिर इसका मास खा लिया होगा चीरिया तुम तो ऐसे ही डर रही हो, कुछ नहीं होगा अभी हो ये बाते कर ही रहे होते हैं कि वहाँ एक चीला निकलती है और वो दूर गैटकर इन्हें गूरने लगती है चीरिया बहुत डर जाती है कबूतर भाया, वो देखो वो चील हमें ही देख रही है लगता है अभी हमना कर देखा इतने में वो चीली उनके पास आ जाती है चील बाजी, आप जरा देर से आई हैं अब तो सिर्फ अड़ियां ही बची हैं बहुत मज़ेदार और बड़ी चील थी बहुत मुश्किल से शिकार किया हमने अभी तो देखो चिर्या की जहनी हो गई थोड़ी देर पहले आ जाती तो तुम भी मज़ा ले लेती बहुत ही मज़ेदार बच्ट था ये तुम क्या कह रहे हो वो ही कह रहा हूँ है अब हम ताजा बच्ट खाते हैं हमसे अब रूपी सुकी गास्पूस नहीं कह जाती ये तो बहुत ताकत पर परिंदे लगते हैं हैं तो चोटे चोटे मगर शिकार किया इतनी बढ़ी चील का कहीं ये मुझे भी शिकार करके नखा जाएं ये सोचकर वो चील वहां से बाग निकलती है बच गए हम कबूतर भया हम बच गए हाँ बस तुमने घवराना नहीं है जो भी चीलाएगी हम इससे यही कहेंगी और रात होते ही यहां से निकल जाएंगे बस अभी हम अगर यहां से उड़े तो तुम्हारे मूल की भुश्बुसे सब चीले ही कटी हो जाएंगी और हमें मार डालेंगी इदर कवा भी गुशे से लाल पिला होकर घर जा रहा था रास्ते में इसे अपनी बीवी में जाती है और वो इसके पास जला जाता है क्या हुआ कवे बस आज एक कबूतर और चुड़िया से लड़ाई हो गई इस कबूतर और चुड़िया की इतनी हिम्मत कि वो मेरे शोहर पे हमला करें कहा है वो वो पहाडों के दरम्यान थे अब भी शायद वही होंगे तो मुच चलो मेरे साथ मैं अपी इनकी हबर लेती हूँ वहाँ मेरी सहेली चील रहती है मैं इसे बताती हूँ और फिर वो दोनों पहाडों के दरम्यान की तरफ चल पड़ते हैं वो उड़ते उड़ते सीदा चील के पास चले जाते हैं चील वाजी वैसे तो यहां और भी बहुत सी चले है मगर मुझे आप ही सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है इसलिए मैं यह अबर आपको देने के लिए आई हूँ पहारों के दरम्या एक कबूतर और चुरिया है चुरिया का पार जहमी है आपको तो जहमी परिंडे बहुत पसंद है आज आकर आप सब्सक्राइप पर्टी ही कर ले क्या जहमी चुरिया मुझे जहमी परिंडे बहुत ज़्यदा पसंद है जल्दी चलो मुझसे तो इंकजार ही नहीं हो रहा सवा और इसकी बीवी चील को लेकर वहां पुहन जाते हैं और जरा दूर एक पेर पर बैठ जाते हैं कबुतर और चुरिया तो वहीं बैठे रात होने का इंकजार कर रहे थे वो देखें चीलबाजी वो तोनों वहीं बैठी हैं आप जल्दी से पीछे से जाकर इस चीलिया को पकड़ लेना वो पेज नहीं उतर बाव सकीगी क्योंकि इसका पर जहमी है और आप असानी से इसे शिकार करके खा लेंगी इतने में चीलिया और कबूतर उन्हें देख लेते हैं और वो फिर से नाटक करते हैं इतना बड़ा परिंदा खा लिया लेकिन मेरा पेट तो अभी भी नहीं बड़ा जबसे गोश्ट खाना शुरू किया है खाने का तो मदा ही कुछ और है मुझे तो और भूख लगी है बस वो कब्वा और अभी आते ही होंगे उस चील को लेकर वो इस चील को बेवकूफ बना रहे होंगे और वो चील हमें खाने की लालच में यहां आ जाएगी इसे क्या पता कि हम तो बुद्गोश खाते हैं और हमने तो कितनी बड़ी बड़ी चीलों का शिकार करना चीज लिया है बस ये सुनने की देर थी के वो चील डर गई ये तो मुझसे भी जादा जालिम परिंदे रखते हैं मेरा तो फिर भी एक शिकार से पेट बढ़ जाता है लेकिन इनका तो बड़े बड़े शिकार खाके भी पेट नहीं बढ़ता ये तो मुझे मार ही डालेंगे और कवे और कवी तुम दोनों की तो मैं बाढ़ में अच्छे से हबर लूँगी इतना बड़ा जोका दिया मुझे ये ते पिर चील वहां से भाव जाती है पवा पीछे से बहुत आवादे लगाता है लेकिन चील एक नहीं सुनती और ये चील बादी बादी बाद तो सुने ये लोग नातक कर रहे है चीलिया का पर्तु मैंने तहनी किया है और ये हडिया तो पहले से यहां पड़ी है चील बादी सुने तो मगर चील तो उनकी एक नहीं सुनती और वहां से भाव जाती है ये कबुतर और चीलिया तो बहुत चलाग निकले कैसे इस चील को डरा कर बगा दिया दोंगों ने कववा और कवी अकल हो तो किसी का भी मकाबला किया जा सकता है तुमने वो कहावत तो सुनी ही होगी अकल बड़ी या भैंस अब तुम भी यहां से निकलो कव्वा और कव्वी नकाम होकर वहां से चले जाते हैं और फिर राच हो जाती है कबूतर और चिरिया अंदेरे में आहिसा आहिसा उड़ते हुए सही सरामत अपने गरों को पहुन जाते हैं इस कहानी से हमें ये तबब मिलता है कि अकर्वंदी से बड़ी से बड़ी मसीबत का भी मकाबला किया जा सकता है